नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के इस दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सके, जान सकें। आज दिनांक है 25 मार्च सन 2024, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। फागुन मास है, शुक्ल पक्ष है, बसंत ऋतु है, तिथि आज की पूर्णिमा है और आज का वार है सोमवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र सुबह दस बज के अड़तीस मिनट तक है, आगे हस्त नक्षत्र है। योग वृद्धि है रात्रि नौ बज के अट्ठाईस मिनट तक, आगे ध्रुव योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन बहुत शुभ है। कोई अच्छा कार्य करने के लिए, रिश्ते की बात चलाने के लिए, नई नौकरी के लिए अप्लाई करने के लिए, तो इस दिन का सदुपयोग कीजिएगा। करण बव है दोपहर बारह बज के बत्तीस मिनट तक, आगे बालव करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छह बज के चौबीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के चालीस मिनट का है। आज का राहु काल सुबह सात बज के तीस मिनट से सुबह नौ बजे के बीच है। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य या लंबी यात्रा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये सुबह जल्दी का राहु काल है। तो इसमें जय दुर्गा जय दुर्गा करके भगवती का नाम स्मरण कीजिए तो जो जन्म पत्रिका के राहु दोष है उसमें शांति मिलती है। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के आठ मिनट से बारह बज के सत्तावन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा, सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं दोपहर बारह बज के सत्तावन मिनट, एक बज के छियालीस मिनट, तीन बज के चौबीस मिनट और चार बज के तेरह मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहले कोशिश तो यही कि पूर्व दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य रूप से आपको पूर्व दिशा की यात्रा करनी है तो फिर इसका परिहार करें। परिहार बहुत सरल है, पूर्व दिशा की ओर मुख कीजिए, दर्पण में अपना मुख देखकर पांच कदम पीछे चलिए और इस पूरी प्रक्रिया के दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान करें, भगवान श्री राम का नाम लें और फिर इस दिशा की यात्रा करें। यात्रा बहुत सुंदर रहेगी, कार्य सिद्ध होगा, दिशाशूल नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बज के तीस मिनट से ग्यारह बजे तक, फिर दोपहर बाद दो बज के दस मिनट से शाम छह बज के तीस मिनट तक। पूरे दिन की अपेक्षा ये दोनों कालखंड बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, तो अच्छी कोशिशें प्रयासें इसी दौरान करेंगे, सफलता के आसार बढ़ जाएंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों कन्या है, यानी चंद्रमा बुध की राशि कन्या से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वालों को आज सोच समझकर कोई निर्णय लेना चाहिए। वहीं वृष राशि वाले सूझबूझ से सुलझा लेंगे अपने घर में चल रही समस्याओं को, और मिथुन राशि वालों को कोई आज अपना ही दुख पहुंचा सकता है। वहीं कर्क राशि वाले रहेंगे प्रबल लाभ की स्थिति में, कहीं ना कहीं से कोई प्रॉफिट आता हुआ दिख रहा है। सिंह राशि वाले अपनी मेहनत का फल आते हुए देखेंगे, जो उन्होंने एफर्ट्स किए हैं उसका रिजल्ट्स मिलेगा। कन्या राशि वालों की कोई समस्या सुलझ जाएगी। वहीं तुला राशि वाले करियर में बढ़ेंगे आगे। वृश्चिक राशि वाले पाएंगे आज अपने साथियों का पूरा पूरा समर्थन। इसी प्रकार से धनु राशि वाले भाग्योदय से होंगे आज प्रसन्न और लाभान्वित।
और मकर राशि वालों को आज होगा स्वास्थ्य लाभ। कुंभ राशि वाले अपने वैवाहिक जीवन की जो समस्याएं चल रही है उनसे होंगे परेशान। वहीं मीन राशि वाले आज विवादों को सुलझा लेंगे और समस्याओं से आएंगे बाहर। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, जिसके समुचित ज्ञान से आप अपने पूरे दिन को सूझबूझ से, समझदारी से मैनेज कर पाएंगे। सही समय का पूरा पूरा सदुपयोग करते हुए गलत समय यानी जो टालने योग्य समय हमने आपको बताया उसमें कोई बड़ा कदम उठाने से बच जाएंगे। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंतर्दृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, रामचरितमानस में एक बहुत ही सुंदर चौपाई है जिसमें बाबा तुलसीदास जी कर्म योग, कर्म फल समर्पण और अहमहीनता यानी अहंकारहीनता का संदेश दे रहे हैं। इसे समझें और इस भाव को अपने जीवन में उतारें तो जीवन बहुत ही सुंदर, सहज और सफल बन जाता है। चौपाई इस प्रकार है, इसे ध्यान से समझिएगा। शंभु प्रसाद सुमति हिय हुलसी, रामचरित मानस कवि तुलसी, करे ही मनोहर मति अनुहारी, सुजन सुचित सुनि लेहु सुधारी। ये अपने विषय में कहते हैं बाबा कि श्री शिव जी, दक्षिणामूर्ति शिव, उनकी कृपा से हमारे हृदय में सुंदर बुद्धि का विकास हुआ है, जिससे ये तुलसीदास इस रामचरितमानस का कवि हुआ। अब यहाँ समझिए कि बाबा ने क्रेडिट नहीं लिया है रामचरितमानस लिखने का। महादेव को ना सिर्फ प्रेरक माना है बल्कि कर्ता भी उनको उनको ही माना है। आगे कहते हैं कि अपनी बुद्धि अनुसार तो रामचरितमानस को मनोहर ही बनाया है मैंने, लेकिन फिर भी हे सज्जनों, सुंदर चित्त से सुनकर आप इसे सुधार भी लें। अब यहाँ देखिए कि विद्वत्ता आपको डाउन टू अर्थ बनाती है और अगर डाउन टू अर्थ बना रही है तो ही उस विद्या का महत्व है। बाबा यहाँ स्वीकार करते हैं कि मानवीय भूल संभव है और वो अंतिम सत्य नहीं है जो उन्होंने लिखा है। कोई उनसे बड़ा ज्ञानी कभी हुआ, कोई बड़ा भक्त हुआ तो इसमें त्रुटि निकाल कर और मानस को सुधार दे तो बाबा को कोई आपत्ति नहीं। अब यहाँ हम सीख सीख सकते हैं कि कैसे सर्वश्रेष्ठ कर्म करते हुए भी भगवान को ही कर्ता माना जाता है और अहंकारता का लोप करके कैसे चित्त को शुद्ध रखा जाता है। तो आज की ज्ञान चर्चा से आप सीखें कि कर्तापन का त्याग करें, करने वाले ईश्वर हैं और अहंकार ना आने दें। हर व्यक्ति को अपने से श्रेष्ठ व्यक्ति कभी भी मिल सकता है। तो दर्शकों, ये थी ज्ञान चर्चा। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से करते हैं, जिन्हें करके असफलता को पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर आप दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आज आप सभी किसी वृद्ध जरूरतमंद महिला के भोजन, वस्त्र आदि का प्रबंध कीजिए। साथ ही अंधे बच्चों के आश्रम या स्कूल में मिठाई बंटवाइए। इसके साथ ही आज के दिन किए हुए गणपति शतनाम के 27 पाठ आपके आने वाले वर्ष की दिशा दशा को पूरी तरीके से सकारात्मक कर देंगे, इसमें कोई भी संदेह नहीं है।
ऐसे ही मानसिक अवसाद से पीड़ित लोग आज शांति प्राप्ति के लिए गंगाजल सामने रखकर आधा घंटा नमः शिवाय का जाप करें और उसका फल अपने पितृगणों को दे दें। फिर शाम को सफ़ेद मिठाई बच्चों में बांट दें। निश्चित रूप से पितृगणों का आशीर्वाद आज आपको प्राप्त होगा और मानसिक अशांति में कमी आएगी। जो गंगाजल आपने सामने रखा है उसको किसी शुभ वृक्ष की जड़ में डाल दीजिएगा। ऐसे दर्शकों, ग्रह पीड़ा से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो चलें या वास्तु दोष है या पितृदोष, देवदोष ने विकराल रूप धारण कर रखा है या आप चारों तरफ से फंस कर अपने आप को पूरी तरीके से असहाय मान चुके हैं, तो ऐसे में आप शरण लीजिए शरणागत वत्सल करुणा निधान परमात्मा श्री राम की। नित्यादत बनाइए, भय प्रकट कृपाला दीन दयाला कौशल्या हितकारी, इस स्तुति को सुबह ग्यारह बार करें सुबह सुबह, और शाम के वक्त श्री रामचंद्र कृपालु भजमन हरण भवभय दारुणम वाली जो स्तुति है उसको ग्यारह बार करें। इसके अतिरिक्त एक विशिष्ट साधना आप आज के दिन से शुरू कीजिए। इसके लिए सबसे पहले गणेश जी का और फिर सीताराम जी का पंचोपचार से पूजन करें और फिर भगवान सीताराम जी को अपनी समस्या, अपनी पीड़ा पूरे आर्त भाव से, पूरे समर्पण के भाव से सुनाकर उनकी शरण प्राप्ति का संकल्प लेकर 20 मिनट नित्य इस विशिष्ट मंत्र का जाप करना शुरू कर दें। आठ दस दिन बीतेंगे दर्शकों, आप करके देखिए लगातार आठ दस दिन, बहुत जल्दी समस्याओं से बाहर आएंगे। मंत्र ध्यान से समझिए। मंत्र इस प्रकार है: योगो योग विदाम नेता प्रधान पुरुषेश्वर है नारसिंह वपु श्रीमान केशव पुरुषोत्तम है। मंत्र फिर से समझते हैं। योगो योग विदाम नेता प्रधान पुरुषेश्वर है नारसिंह वपु श्रीमान केशव पुरुषोत्तम है। मन से इस मंत्र को करते रहिए, करते रहिए, आठ दस दिन में चमत्कार होंगे। इसी प्रकार से जिन लोगों को आर्थिक संकट विशेष भारी है, कर्ज विकराल रूप ले चुका है और चूकने का कोई मार्ग नजर नहीं आ रहा है, वो एक विशिष्ट प्रयोग आज के दिन से शुरू करें ग्यारह दिन के लिए। इसके लिए माता लक्ष्मी जी का एक चित्र अपने मंदिर में लाल वस्त्र पर स्थापित करें और उनके सामने एक चांदी का सिक्का, ग्यारह पीली कौड़ी, ग्यारह गोमती चक्र, एक काली हल्दी रखें और गणेश पूजन, माता लक्ष्मी जी का पूजन करके फिर अपनी समस्या भगवती को कहें और आधा घंटा जाप इस अति विशिष्ट मंत्र का ग्यारह दिन तक लगातार कर लीजिए। ग्यारहवें दिन, अंतिम जो दिन होगा, उस दिन सामग्री को उठाकर अपने धन स्थान पर रखें। फिर जो चमत्कार घटित होंगे, आप स्वयं अपनी आर्थिक प्रगति को देखकर आश्चर्यचकित हो जाएंगे, इसमें कोई संदेह नहीं। जो मंत्र जाप आपको करना है वो इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम श्रीम श्रिये नमः श्री विष्णु वक्ष स्थल स्थिताय नमः। ओम श्रीम श्रिये नमः श्री विष्णु वक्ष स्थल स्थिताय नमः। तो दर्शकों, ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं और मनोकामनाएं आपकी पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक मनु अग्रवाल जी की। दो दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी का जन्म है, दिन में ग्यारह बज के पचपन मिनट, अजमेर। संतान कब होगी, इनका प्रश्न है। मनु जी, लग्न में शत्रु क्षेत्र के शनि की उपस्थिति और पंचमेश गुरु का अस्त होना बहुत बड़ा कारण है आपकी संतान प्राप्ति में विलंब का।
उस पर सूर्य की सीधी दृष्टि भी आपके संतान भाव पर है। हालांकि गुरु नीच है परंतु वक्री है, सो एक संतान तो अवश्य होगी आपको। आपके संतान प्राप्ति का योग अक्टूबर 2024 से मार्च 2025 के बीच बन रहा है। किसी प्रकार की समस्या ना आए, सब कुछ सहजता से हो, इसके लिए आप एक मूंगा, एक पुखराज पहनिए। साथ ही लघु मृत्युंजय और चंद्र गुरु मंगल के जप और राहु की शांति अवश्य करवा लीजिए। आज की दूसरी पत्रिका आई है हमारे पास राजू जोशी जी की। 10 मई उन्नीस सौ बानवे का जन्म है, रात्रि एक बज के छत्तीस मिनट, अहमदाबाद, गुजरात। सरकारी नौकरी कब तक लगेगी? हर बार लगते लगते रह जाती है, इनका प्रश्न है। देखिए राजू जी, आपकी सरकारी नौकरी तो 100% लगेगी, ये आपकी जन्म पत्रिका में योग है। लग्न में स्वराशि का शनि है, उच्च का सूर्य है, स्वराशि का चंद्रमा जन, आपकी जन्म पत्रिका में। शुक्र की कमजोरी के चलते आपको अब तक सरकारी नौकरी नहीं मिली। शुक्र आपके दसवें घर का मालिक है, यानी कर्म का मालिक। तो भगवान शिव जी पर नित्य मीठा दही अर्पित करना शुरू कीजिए और ओम होम जूम सह इसकी चार माला का जाप शुरू कीजिए। साथ ही संकल्प लेके रोजाना एक पाठ विष्णु सहस्त्रनाम का कीजिए, तो फिर आपकी बार जो भी आप एग्जाम देंगे उसमें अच्छे परिणाम आपके आ जाएंगे। आपके 2 जनवरी से बहुत योगकारक दशा शुरू भी हो चुकी थी, जो अब एक साल तक रहेगी, तो इसका पूरा पूरा लाभ उठाइए आप। आज की तीसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक अशोक अग्रवाल जी की, 20 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी का जन्म है, रात्रि 9 बजे, सीकर। व्यापार किस चीज़ का करें, ये इनका प्रश्न है। देखिए अशोक जी, आपका वृश्चिक लग्न है, धनु राशि है। आपके लग्न और नवमांश कुंडली को देखते हुए ये समझ आ रहा है कि आप कमीशन बेस्ड कोई कार्य कीजिए, जैसे फाइनेंस का काम, इंश्योरेंस का काम या महिलाओं के वस्त्रों से संबंधित व्यापार कीजिए। राहु केतु की शांति करवा लेने पर आपको बहुत लाभ होगा, व्यापार में भी और निजी जीवन में भी। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।